Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव 2022 आने में अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। ऐसे में सभी दलों ने पहले और दूसरे चरण के लिए जिन प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी है, उन्होंने आगे की पूरी प्रक्रिया करते हुए नामांकन पत्र खरीदने भी शुरू कर दिए हैं। वहीं रामपुर से बड़ी खबर यह आ रही है कि नदर विधानसभा सीट से Azam Khan ही चुनाव लड़ेंगे। बताया जा रहा है कि वहां पर Azam Khan के नाम से तीन पर्चे खरीदे गए हैं। हालांकि अभी नामांकन दाखिल नहीं हुआ है। वहीं यह खबर आ रही है कि Azam Khan, उनकी पत्नी और बेटे ने Nomination FORM खरीदा है। तंजीम फातिमा के नाम से दो और अब्दुल्ला आजम के नाम से तीन Nomination FORM खरीदे गए हैं। बता दें कि Azam Khan रामपुर शहर से और अब्दुल्ला आजम स्वारा टांडा से सपा के प्रत्याशी हैं। सपा के नगराध्यक्ष असीम राजा शुक्रवार को कलेक्ट्रेट पहुंचे थे और आजम के नाम से तीन नामांकन पत्र लिए। वहीं समाजवादी पार्टी के नेता फरहान अली ने अब्दुल्ला आजम के नाम से तीन Nomination FORM खरीदे। मुकर्रम रजा ने डॉक्टर तंजीम फातिमा के नाम से दो नामांकन पत्र खरीदे। दूसरे दलों के नेताओं ने भी नामांकन पत्र। Azam Khan के खिलाफ खड़े होने वाले कांग्रेस प्रत्याशी और पूर्व मंत्री नवाब काजिम अली खान उर्फ नावेद मियां ने पांच पत्र लिए और बीजेपी के आकाश सक्सेना ने भी तीन नामांकन पत्र लिए हैं। समाजवादी पार्टी का गढ़ है रामपुर। रामपुर जिला समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता है और यहां Azam Khan का वर्चस्व है। रामपुर की कुल पांच विधानसभा सीटों में से तीन पर समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की थी। वहीं रामपुर विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के बड़े नेता Azam Khan लगातार नौ बार विधायकी जीते हैं और मौजूदा समय में यहीं से सांसद हैं। दो साल से सीतापुर जेल में बंद हैं आजम। जानकारी के लिए बता दें कि समाजवादी पार्टी के सांसद Azam Khan दो साल से सीतापुर की जेल में कैद है। Azam Khan के ऊपर सतासी केस चल रहे हैं। वहीं दो केसेस में अभी जमानत नहीं हो सकी है। इसके अलावा उनकी पत्नी डॉक्टर तंजीम फातिमा पर चौंतीस केस दर्ज हैं। दस महीने पहले ही उन्हें जेल से छोड़ा गया था। वहीं आजम और तजीन के बेटे अब्दुल्ला आजम एक हफ्ते पहले जेल से वापस आए हैं। अब अब्दुल्ला अपने चुनाव की कमान तो संभाल ही रहे हैं, साथ ही जेल में बैठे पिता के लिए भी चुनाव संभाल रहे हैं। हालांकि उनके समर्थकों का मानना है कि Azam Khan निर्दोष हैं और जल्द ही यह साबित हो जाएगा। आजम जल्द जेल से छूटकर वापस आ जाएंगे। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.